नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, आपको बता दें कि किसानों ने दे दिया है सरकार को 19 दिसंबर का अल्टीमेटम, बोले मांगे नहीं मानी तो हम करेंगे अब ये काम। जी हां, आपको बता दें कि किसान लगातार और भी ज़्यादा रौद्र रूप धारण करते जा रहे हैं। दोस्तों, शनिवार को उन्होंने सरकार को उपवास रखने की चेतावनी दे दी है। इतना ही नहीं, उन्होंने सरकार को 19 दिसंबर को अल्टीमेटम भी दे दिया है। कहा है कि सरकार लगातार संगठनों से कानून में किए गए संशोधन को मानने की अपील कर रही है। पुलिस ने भी प्रदर्शन कर रहे किसानों को बड़े हाईवे और अन्य सड़कों को ब्लॉक करने से रोक दिया है। किसानों को नियंत्रित करने के लिए बड़ी संख्या में पुलिस बल तैनात है। नए कृषि कानून से नाराज किसानों का आंदोलन और तेज हो चुका है। संयुक्त किसान आंदोलन के नेता कमलप्रीत सिंह पन्नू ने कहा है कि कल सुबह 11 बजे हजारों किसान राजस्थान के शाहजहांपुर में ट्रैक्टर से मार्च करेंगे और जयपुर दिल्ली सड़क को ब्लॉक करेंगे। उन्होंने कहा, हमारे राष्ट्रीय स्तर पर किए गए आह्वान के बाद हरियाणा के सभी टोल प्लाजा पर आज शुल्क वसूला नहीं जाएगा। इसके अलावा किसान नेता गुरनाम सिंह ने कहा है, पंजाब से आ रहे किसानों की ट्रॉली को रोक लिया गया है। हम सरकार से अपील करते हैं कि किसानों को दिल्ली आने दें। उन्होंने चेतावनी दी है कि अगर सरकार नहीं मानती है तो प्रदर्शन और तेज होगा। सरदार गुरनाम सिंह ने कहा है कि सरकार 19 दिसंबर से पहले हमारी मांगे नहीं मानती है तो हम गुरु तेग बहादुर के शहीदी दिवस पर से ही उपवास शुरू कर देंगे। उन्होंने कहा, हम 14 दिसंबर को पूरे देश में डीसी दफ्तर पर प्रदर्शन करेंगे। मतलब साफ है दोस्तों कि किसान अब पूरी तरह से बौखलाते जा रहे हैं और वो दोस्तों अब गवर्नमेंट की पूरी तरह से उनकी बर्दाश्त से भी बाहर हो रहे हैं। और दोस्तों, किसानों ने ये भी कहा है कि आने वाले दिनों में 19 तारीख के बाद और भी ज़्यादा इनका खतरनाक रूप देखने को मिलने वाला है। अब देखना है कि गवर्नमेंट इस पर किस तरह से किसानों को जवाब देती है और कहीं ऐसा ना हो कि किसान पूरी तरह से बौखला जाएं, इसलिए गवर्नमेंट को अब लगता है कि किसानों की बात माननी ही पड़ेगी। तो यही था वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।